तो दोस्तों इस वीडियो में हम यहाँ पे बात करेंगे smart money concept indicator के बारे में। अगर आप लोग smart money concept को एकदम डिकोड करना चाहते हैं, बहुत ही डिटेल में जानना चाहते हैं, उसकी कम से कम एक से दो घंटे की एक वीडियो हमें बनानी पड़ेगी। डिटेल में आप लोगों को मैं बताऊंगा smart money concept होता क्या है, कैसे उसका यूज करके हम प्रॉफिट बना सकते हैं। हम यहाँ पे सिर्फ smart money concept indicator के बारे में समझने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे स्क्रीन पे सीधा आ जाते हैं, है ना। आपको क्या करना है, smart money concept indicator यहाँ आपको मिल जाएगा। देखिए आप चाहे स्टॉक में काम करिए, चाहे आप Crypto में काम करिए, चाहे आप Forex में काम करिए, smart money concept ये इंडिकेटर आपको मिल जाएगा। इस टाइम बहुत ज़्यादा फेमस है। तो इसी का हम यहाँ पे पूरा पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं और हम लोग अगर ट्रेड कर रहे हैं तो किन-किन चीज़ों को हम यहाँ पे देखेंगे और क्या होता है बेसिकली। एक एक जो छोटे-छोटे टर्म्स हैं होते हैं ना इसकी, अगर आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ बी ओ एस लिखा हुआ, C O C H O C H लिखा है, इसका क्या मतलब, ई क्यू एल लिखा हुआ है, ये सब जो पट्टियाँ बनी हुई हैं, है ना, कलरफुल है, आपको दिख रहा है, ये ग्रीन पट्टी है यहाँ पे थोड़ा सा इस तरह से। तो इसका क्या मतलब होता है और कब हमें एंट्री करना चाहिए, कब हमें एग्जिट करना चाहिए। देखिए दोस्तों, जैसे कि smart money concept आप जानते हैं, smart money होता क्या है, एक ऐसा इंडिविजुअल फर्म हो सकता है, एक ऐसी बहुत बड़ी कंपनी हो सकती है और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हो सकते हैं कोई, तो कुल मिला के जिनके पास बहुत पैसा है वो कब क्या सोचते हैं, कब वो एंट्री करना चाहते हैं, कब लोगों को ट्रैप करते हैं, उसके बारे में समझना ही smart money concept होता है। उनके मूव को कैप्चर करना, उन क्या प्लानिंग कर रहे हैं, क्या करने वाले हैं, अगर आप उसको डिकोड मतलब समझते हैं। हम हर टाइम तो उनके चाल को नहीं पकड़ सकते हैं, लेकिन अगर हम सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी अगर उनके मुँह को समझते हैं ना, उनके साथ अगर हम चल के, अगर उनके साथ हम चलते हैं तो हम प्रॉफिट बना सकते हैं, ठीक है। तो आइए यहाँ पे देखते हैं, ये इंडिकेटर हो गया हमारा। अभी हम यहाँ पे सबसे पहले कुछ सेटिंग की बात कर लेते हैं। इस इंडिकेटर के सेटिंग पे आप यहाँ पे जाएंगे तो ये चीज़ें दी गई हैं यहाँ पे। देखिए जिन्होंने इस इंडिकेटर को यहाँ पे बनाया हुआ है उन्होंने क्या-क्या चीज़ें देखा होगा अपने हिसाब से, है ना, हमें कब बाई करना चाहिए, कब क्या चीज़ें कहाँ पे हो रही हैं, उसको देखते हुए उन्होंने यहाँ पे डेवलप किया। अब ये हंड्रेड परसेंट काम करेगा ये ज़रूरी नहीं होता है, लेकिन अगर आप इसको थोड़ा टाइम देंगे, प्रयास करेंगे, यूज करेंगे लगातार, तो आपको समझ में आएगा कि हाँ इसका कॉन्सेप्ट क्या है और हमें कब यूज करना चाहिए, कब इस, इसको थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए, कहाँ पे हमें एंट्री लेनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए क्या क्या चीज़ें दी गई हैं। एक यहाँ पे है शो स्विंग स्ट्रक्चर, इसको अगर आप यहाँ पे ऑफ करेंगे ना तो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको कुछ चेंज होता दिखेगा। यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ पे लाइनिंग थी, इसको मैंने यहाँ जैसे ऑफ किया तो यहाँ पे वो लाइन ऐड हो जाएगी। देखिए यहाँ पे बी ओ एस लिखा हुआ है, बी ओ एस का मतलब होता है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, क्लियर है। अभी यहाँ पे तो इंटरनल स्ट्रक्चर ये भी दिया गया है, आप इसको भी अगर आप ओपन क्लोज करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये वाली लाइन अभी गायब हो जाएगी, ये देखिए गायब हो गई। इसको आप यहाँ पे ऑन कर दीजिए। अभी यहाँ पे थोड़ा और नीचे आ जाइए, तो तो स्ट्रॉन्ग वीक हाई लो, अगर आप इसको क्लिक करते हैं तो आपको एकदम मतलब वीक का जो है कि सबसे स्ट्रॉन्ग हाई क्या बना है, सबसे लो क्या बना है, वो भी आपको यहाँ पे दिखाएगा, ठीक है। इसको यहाँ पे ऑन कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए इंटरनल ऑर्डर ब्लॉक दिया गया है, अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं क्या होता है देख लीजिए एक बार। यहाँ से देखिए कुछ यहाँ पे हट गया, इसको आप यहाँ पे ऑन कर दीजिए। स्विंग ऑर्डर ब्लॉक अगर आप इसको यहाँ पे ऑफ करते हैं तो देखिए ये वाली लाइन जो है कि यहाँ पे ऑफ हो जाएगी, हो गई। इसको यहाँ पे ऑन कर दीजिए। आप नीचे आ जाइए, इक्वल हाई लो ये भी आप टिक करके रखिएगा। यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप्स जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसको आप अगर यहाँ पे ऑफ कर देंगे तो ये जो यहाँ पे ग्रीन वाला है ना ये हट जाएगा। इसको भी आपको यहाँ पे ऑन करना है। आप अब आप नीचे आ जाइएगा थोड़ा, और यहाँ पे देखिए एक्सटेंडेड एफ वी जी आप इसको 50 भी कर सकते हैं, 100 भी कर सकते हैं। अगर आप नंबर कम करेंगे, ये जो ग्रीन वाला है आपको यहाँ पे छोटा सा दिखेगा, नंबर बढ़ाएंगे तो ये बड़ा बड़ा होता चला जाएगा। जैसे अगर यहाँ पे मैं 100 कर देता हूँ तो अभी देखिए यहाँ पे बड़ा यहाँ तक आ जाएगा, ये देखिए यहाँ हो गया। तो अपने हिसाब से इसको यहाँ पे सेट कर सकते हैं। बाकी आप जितना भी सेटिंग मैंने यहाँ पे करके रखा है वही एकदम सेटिंग आपको यहाँ पे सेम रखना है। अब देखिए यहाँ पे इसको इसके बारे में हम डिटेल में समझते हैं। अब ये जो ग्रीन वाला दिख रहा है, जब भी अप ट्रेंड रहेगा तो ये ग्रीन में दिखेगा। अगर मान के चलते हैं डाउन ट्रेंड में, इसको मैं क्या करता हूँ कि 4 आवर में कर देता हूँ, तो हम यहाँ पे डाउन ट्रेंड वाला भी चार्ट पकड़ लेंगे। इधर वाला चार्ट अगर आप देखेंगे तो वो जो ग्रीन आपको दिख रहा था इसमें रेड में दिखेगा। देखिए अभी जब ये अप ट्रेंड में जाएगा तो ये रेड ग्रीन में दिखेगा, कभी यहाँ पे जब डाउन ट्रेंड में रहेगा तो ये रेड में दिखेगा। अभी तो यहाँ पे अप ट्रेंड ही सारा चल रहा है, ये रहा इधर डाउन ट्रेंड कुछ है। देखिए जब भी मार्केट अगर बुलिश रहता है तो कैसे मूव करता है, इस तरह से ऊपर जाएगा, थोड़ा सा यहाँ पे करेक्ट करेगा मार्केट, फिर ये ऊपर जाएगा। ये तब तक ऊपर जाएगा जब तक ये प्रीवियस जो यहाँ पे हायर हाई लगा था, ठीक है, ये हाई पॉइंट को ये ब्रेक करता है यहाँ पे, ठीक है। जब ये ब्रेक करता है तो इसको हम क्या बोलते हैं, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर BOS, ठीक है। इसी तरह से फिर ये थोड़ा सा करेक्शन लेगा, उसके बाद फिर ये जाएगा। जब ये अगला यहाँ पे BOS हुआ तो क्या हुआ, मार्केट कंटिन्यू करता है अप ट्रेंड को। जब ये क्या होता है कि जब यहाँ से ये ब्रेक करता हुआ नीचे चला जाता है तो जो यहाँ पे लोअर स्विंग था, यहाँ पे हायर लो था, इसको जब यहाँ से क्या करता है, ब्रेक कर देता है, ठीक है। दोबारा से अगर ये ब्रेक करके नीचे की तरफ निकलता है तो यहाँ पे क्या होता है, CHOCH, ये होता है चेंज ऑफ करेक्टर। मतलब यहाँ से जो अप ट्रेंड था अब यहाँ से डाउन ट्रेंड जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये CHO चोक भी बोलते हैं कुछ लोग, कुछ लोग यहाँ पे आपका CHOCH होता है, ठीक है, चोच हो गया। तो यहाँ पे चेंज ऑफ करेक्टर हो गया, यानी बुलिश से ये बेयरिश हो गया। इसी तरह से जब यहाँ से बेयरिश मार्केट है, थोड़ा सा मार्केट यहाँ पे पुल बैक करता है, दोबारा से जाता है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये आपका BOS होता है, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। फिर ये ऊपर जाएगा, फिर से यहाँ पे ब्रेक करेगा, जब ये फिर से ब्रेक करेगा तो यहाँ पे BOS होता है। लेकिन जब ये ऊपर की तरफ अगर मूव करता है, रिवर्सल आता है यहाँ पे, तो जब तक ये वाला लोअर हाई जो यहाँ पे अगर इसको यहाँ पे ब्रेक करता है तो ये यहाँ पे क्या होता है, चेंज ऑफ करेक्टर, मतलब यहाँ पे डाउन ट्रेंड से ये अप ट्रेंड में यहाँ पे हो गया, तो इसको हम यहाँ पे बोलते हैं चेंज ऑफ करेक्टर। तो डाउन ट्रेंड और अप ट्रेंड दोनों का होता है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह से एक चीज़ और होता है, यहाँ पे मान के चलते हैं अगर बुलिश ट्रेंड है, ठीक है, ये हमें यहाँ ग्रीन कैंडल बनाया हुआ है, फिर यहाँ जब ये क्लोजिंग यहाँ पे हुआ, ये ग्रीन में है, तो यहाँ पे क्लोजिंग इसकी यहाँ पे होती है। फिर अगला जो होता है कि मान के चलते हैं यहाँ से कैंडल शुरू होता है, फिर वो ऐसा कैंडल बनाता है, ठीक है, यहाँ पे क्लोजिंग दे देता है। तो पहले वाले कैंडल का हाई कहाँ पे है, यहाँ पे है।
ठीक है। अब इसका दूसरे वाले कैंडल क्लोजिंग यहाँ पे, तो अगला वाला जो कैंडल होता है अगर मान के चलते हैं इस तरह से बनता है और ये थोड़ा सा यहाँ पे रह जाता है और ये यहाँ पे हो जाता है। तो तीसरे वाले कैंडल का जो यहाँ पे लो होता है और पहले वाले कैंडल के यहाँ पे जो हाई होता है, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे गैप छूट गया है। यहाँ पे क्या होता है गैप, ये होता है इम्बैलेंस, ठीक है, इम्बैलेंस होता है। तो मार्केट क्या होता है, जब भी अगर मूव आता है ना तो ये इम्बैलेंस जो यहाँ पे रह गया है इस लेवल को ये टच करने जरूर एक बार आता है, है ना। इसको आप समझ गए होंगे, अभी मैं आपको चार्ट पे दिखाऊंगा फिर समझ में आएगा आपको। देखिए अब ये जो इंडिकेटर है, इंडिकेटर आपको यहाँ पे क्या क्या चीज़ें दिखा रहा है। यहाँ पे सी, यहाँ पे चेंज ऑफ कैरेक्टर दिख रहा है, मतलब ये जो बुलिश ट्रेंड में था यहाँ पे, अब ये जो स्विंग था यहाँ पे, ठीक है, लास्ट जो स्विंग था उसको यहाँ से इसने ब्रेक किया हुआ है और ब्रेक करके ये नीचे आया, तो यहाँ पे क्या होता है चेंज ऑफ करेक्टर हो गया यहाँ पे, यानी अब यहाँ से लास्ट स्विंग ब्रेक हो गया है तो ये डाउन ट्रेंड जा सकता है, लेकिन ये डाउन ट्रेंड हुआ नहीं, फिर से अप ट्रेंड में कंटिन्यू कर दिया। जब यहाँ पे अप ट्रेंड में कंटिन्यू कर दिया, क्योंकि अभी यहाँ से जो है कि डाउन ट्रेंड चेंज हो चुका था, फिर से यहाँ पे देखिए चेंज ऑफ कैरेक्टर आ गया, फिर से मतलब ये ये डाउन ट्रेंड यहाँ से डाउन ट्रेंड हुआ, लेकिन वो डाउन ट्रेंड ज़्यादा देर रहा नहीं, फिर से यहाँ पे क्या हुआ सी, अब बड़े में मैं करके आपको दिखाता हूँ, आपको यहाँ पे दिखेगा सी एच, एक चेंज ऑफ कैरेक्टर, यानी फिर से यहाँ पे अप ट्रेंड चालू हो गया यहीं पे ही, क्योंकि ये जो स्विंग हो गया यहाँ पे स्विंग दोबारा से ब्रेक कर गया कर दिया, जैसा कि मैंने आप थोड़ी देर पहले बता दिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये इक्वल है, यहाँ पे ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, यहाँ पे इक्वल आपको दिखा रहा है। अब यहाँ पे देखिए ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, यहाँ पे बी ओ एस लिखा हुआ है, यानी जो ये हायर हाई लगाया था इसको यहाँ से ब्रेक करके अनदर हायर हाई लगाएगा। अब यहाँ पे देखिए बेस ऑफ स्ट्रक्चर यहाँ पे भी हुआ, यानी अभी ये कंटिन्यू ऊपर ही करेगा, जब तक यहाँ पे base of structure break of structure होता रहेगा तब तक ये मार्केट अप ट्रेंड में ही रहेगा। देखें यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर है तो ये अप ट्रेंड में, यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर है अप ट्रेंड में है, लेकिन यहाँ से क्या होगा, अभी ये जो लास्ट स्विंग हो गया यहाँ पे चोक आ जाएगा, तो चोक आने के बाद यहाँ पे क्या होगा वो डाउन ट्रेंड में चेंज हो सकता है, ठीक है। ये आपको समझ में आ रहा है, ये अप ट्रेंड जब तक रहेगा जब तक आपका बी ओ एस आएगा। अब जैसे ही यहाँ पे चोक आ गया तो आपका वहाँ पे डाउन ट्रेंड आ गया। अब डाउन ट्रेंड में भी ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होता है, देखिए यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर है, अब वो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर तब तक होगा जब तक वो डाउन ट्रेंड चलेगा। फिर अगर अप ट्रेंड में आना होगा फिर वो अप ट्रेंड में तभी आएगा जब यहाँ पे दोबारा से चेंज ऑफ कैरेक्टर होगा, यानी डाउन ट्रेंड का चेंज होकर अप ट्रेंड में यहाँ पे कन्वर्ट हो गया। फिर यहाँ पे देखिए ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर आया, यहाँ पे इक्वल हाई है, यहाँ पे ई क्यू एच लिखा हुआ है। फिर यहाँ पे देखिए चेंज ऑफ कैरेक्टर दोबारा से आ गया, तो यहाँ पे दोबारा से डाउन ट्रेंड में जा चुका है ये, है ना। ये आपको समझ में आ गया। अब एक चीज़ मैं आपको और बता रहा हूँ, जो यहाँ पे रेड वाला दिख रहा है, मैंने अभी आपको क्या बताया, इम्बैलेंस। इम्बैलेंस का क्या होता है, जैसे कि आपको यहाँ पे अगर मैं बड़े में दिखाऊं, ये जो ग्रीन वाला आपको दिख रहा है, यहाँ पे देखिए जब ये पहले वाले कैंडल का क्लोजिंग, मतलब ये हाई पॉइंट कहाँ पे, इस वाले ग्रीन वाले कैंडल का आप यहाँ पे हाई देखिए यहाँ पे है, और ये तीसरे वाले कैंडल कैंडल का दूसरा आप छोड़ दिए, तीसरे वाले कैंडल का जो लो है यहाँ पे है, तो इसके और इसके बीच में एक यहाँ पे गैप क्रिएट हो गया, इम्बैलेंस क्रिएट हो गया है। तो यहाँ पे क्या होना है, पूरा एक ग्रीन पट्टी बन गई। अब जब भी मार्केट यहाँ पे आएगा तो इसको टैप करके ऊपर निकल सकता है, या फिर इसके बीच से, या फिर इसको लोअर पॉइंट से, ये ग्रीन वाले में चाहे ऊपर चाहे बीच में चाहे यहाँ पे एकदम लास्ट में नीचे से कहीं से भी मार्केट टैप करके ऊपर जा सकता है। ये होता है इम्बैलेंस को, होता है ना कि अभी आप स्टॉक मार्केट में जब वहाँ पे गैप अप ओपन हो जाता है तो लोग कहते हैं वो गैप फिल करने आएगा, तो वही चीज़ यहाँ पे इम्बैलेंस है, यानी फेयर वैल्यू गैप जो अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना, एफ वी जी उसको बहुत सारे लोग बोलते हैं, ये रहा फेयर वैल्यू गैप्स एफ तो इसको फिल करने मार्केट आता है। अभी आप यहाँ पे देखिए, जैसे ये रहा, यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप था, पहली वाली कैंडल ये हो गई और तीसरी ये हो गई, तो यहाँ पे बीच में गैप हो गया, तो यहाँ पे गैप फिल किया, टच करके मार्केट ऊपर। अगर आप यहाँ पे टच करता है तो यहाँ पे बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिल सकता है, बहुत अच्छा टारगेट यहाँ पे मिल सकता है। अभी देखिए एक फेयर वैल्यू गैप यहाँ पे भी है, यानी इम्बैलेंस यहाँ पे भी क्रिएट है, कभी मार्केट इस गैप को फिल करने आ सकता है। अभी आप इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको वहाँ पे नंबर हंड्रेड करके दिखाया था, हो गया। तो अभी देखिए यहाँ पे इम्बैलेंस क्रिएट हुआ था, फिर मार्केट आया, इसी में से ऊपर निकल गया, ठीक है, ये आपको यहाँ पे समझ में आ रहा है। अब इसी तरह से जो है कि जब ये वाला है, जब ये डाउन ट्रेंड में आएगा तो यहाँ पे भी देखेंगे ये वाला, ये हल्का रेड है, तो ये ऑर्डर ब्लॉक है, अभी मैं आपको मैं बताऊंगा। तो ये जो रेड है यहाँ पे बना हुआ, तो यहाँ पे देखिए फेयर वैल्यू, मतलब यहाँ पे भी डाउन ट्रेंड में भी इम्बैलेंस क्रिएट हुआ। अभी अभी मार्केट जो है अगर ये ऊपर जाना चाहेगा तो यहाँ से टैप करके फिर से नीचे आ सकता है, ठीक है, यहाँ से आएगा या तो फिर इसके मिडिल पॉइंट से आएगा या तो इसके यहाँ से आएगा। मार्केट क्या होगा कि इम्बैलेंस को बैलेंस करने आएगा, कुल मिला के बात ये है। तो इसको हम यहाँ पे ध्यान दे सकते हैं। और यहाँ पे देखिए जब तक ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होता रहेगा तब तक मार्केट डाउन ट्रेंड में ही रहेगा। क्लियर हो गया। इस तरह से आप अपने ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। अब आप अगर सेटिंग पे आएंगे ना तो आपको एक चीज़ और यहाँ पे दिखेगा, ये रहा इंटरनल ऑर्डर ब्लॉक। अगर आप इसको ऑफ करेंगे तो देखिए कौन सा यहाँ पे पॉइंट ये गायब हो गया यहाँ से। अगर आप स्विंग ऑर्डर ब्लॉक अगर आप यहाँ पे अनटिक कर देंगे तो ये गायब हो जाएगा। तो ये क्या होता है, जहां से एक नया स्विंग होता है, ठीक है, यानी वहां से एक नया ऑर्डर ब्लॉक क्रिएट होता है, वहां से मार्केट के मूवमेंट को चेंज कर दिया गया है, ठीक है। तो कहने का मतलब वहां उस पॉइंट से हैवी मात्रा में बाइंग या सेलिंग हुई है। कहने का मतलब यहाँ पे देखिए ये जो है ये स्विंग ऑर्डर ब्लॉक है, उसके बाद ये इंटरनल ऑर्डर ब्लॉक, ये वाला स्विंग ऑर्डर ब्लॉक होता है, और ये जो इसी के अंदर बनता है ये क्या होता है, इंटरनल ऑर्डर ब्लॉक होता है। ये क्या है, ये इंटरनल ऑर्डर ब्लॉक है। जैसे कि जब ये मार्केट अप ट्रेंड में था, यहाँ पे क्या होता है कि ये आपका स्विंग ऑर्डर ब्लॉक हो गया, और ये क्या होगा, ये भी आपका स्विंग ऑर्डर ब्लॉक है, और ये क्या है, इंटरनल ऑर्डर ब्लॉक है। अभी नया स्विंग ऑर्डर ब्लॉक कहाँ बनेगा, जब ये अप ट्रेंड कंटिन्यू करता, ऊपर जाके जब नया स्विंग बनाता तब जाके वहाँ पे स्विंग ऑर्डर ब्लॉक होता। तो कुल मिला के बात इन सबको भी आप छोड़ दीजिए। तो कुल मिला के यही है ना कि इस पॉइंट पे भी मार्केट क्या करता है ना, एक तरह से सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। जब भी यहाँ पे देखिए एक स्विंग ऑर्डर ब्लॉक यहाँ पे क्रिएट हुआ है, जब भी मार्केट यहाँ पे जाएगा तो इस ये रेजिस्टेंस की तरफ फेस करेगा, और यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक हो गया, चाहे आपका ये फेयर वैल्यू गैप्स हो गया, यानी जो इम्बैलेंस क्रिएट हुआ है, तो वहाँ पे भी मार्केट क्या है, रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। और जो अगर मार्केट ऊपर से डाउन नीचे की तरफ आ रहा है तो चाहे आपका ये वाला हो गया फेयर वैल्यू गैप्स इम्बैलेंस, यहाँ पे भी सपोर्ट की तरह काम करके मार्केट ऊपर निकल सकता है, या फिर जो यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक क्रिएट हुए हैं इस जोन से भी पूरा मार्केट रिवर्स कर सकता है, सपोर्ट उसको मिल सकता है। तो कुल मिलाकर चाहे आपका ये ग्रीन वाला होगा चाहे आपका ये हो गया, जब भी मार्केट आएगा तो ये सपोर्ट की तरह काम करेगा, और चाहे ये रेड वाले हैं, अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो ये रेड वाले रेजिस्टेंस की तरह यहाँ पे काम करेंगे। और एक चीज़ मैंने आपको जो बताया है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर और चेंज ऑफ कैरेक्टर, वो भी चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखिए। जब चेंज ऑफ कैरेक्टर हो जाएगा तो मार्केट वहाँ से क्या होगा, उसका अगर बुलिश है तो बियरिश हो जाएगा, अगर बियरिश है तो वहाँ पे बुलिश हो जाएगा। और जब तक आपका बी ओ एस होता रहेगा तब तक मार्केट क्या रहेगा, उसी ट्रेंड में कंटिन्यू करता रहेगा। और ये इंडिकेटर आपको क्या बताएगा, यहाँ पे लोअर हाई बताएगा, हायर लो बताएगा, सारी चीज़ें यहाँ पे बता रहा है। इस पे थोड़ा सा आप टाइम दीजिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो इस वीडियो में अभी इतना ही। अभी क्या है ना कि अब अगर आप इस वीडियो पे कम से कम 500 लाइक आ जाते हैं तो मैं इसको और ज़्यादा डिटेल में एक एक पॉइंट पे कम से कम 10 से 15 मिनट की वीडियो मैं बनाऊंगा, पूरा डिस्क्राइब करूंगा और आप लोगों को और अच्छे से समझ में आएगा। तो कम से कम 500 लाइक इस वीडियो पर होने चाहिए। तो इसका मैं आपको आने वाले टाइम में 2-3 पार्ट और लेके आऊँगा, डिटेल में हम यहाँ पे बात करेंगे। अभी तो मैंने ऊपर ऊपर सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने बता दी, लेकिन फिर उसमें क्या होगा मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा और फिर आपको समझ में भी आएगा। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। मिलते हैं फिर अनदर टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care, जय हिंद।